हेलो साथियों, मैं Satyendra singh एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका अपना यूट्यूब चैनल JRS academy पर। दोस्तों, जैसा कि पिछले क्लास में हम लोगों ने देखा था Circuit solving, और उसका पहला वीडियो हम लोगों ने देखा था। नॉर्मल तौर पर हम लोग ज़्यादा कुछ नहीं, पोटेंशियल को केवल काउंट करना हम लोगों ने सीखा था कि किसी पॉइंट पर पोटेंशियल कैसे हम निकालते हैं या potential difference कैसे हम लोग काउंट करते हैं। आइए आज हम लोग इससे आगे बढ़ते हैं। Circuit solving का दूसरा लेक्चर। सबसे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो जरूर लाइक करें। आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं, हम लोग चलते हैं Circuit solving के अगले पार्ट में। तो इसमें हम लोग देखेंगे combination of resistance, combination of resistance. इसमें हम लोग रेजिस्टेंस को फाइंड करेंगे, देखेंगे रेजिस्टेंस कैसे निकाला जाता है। लेकिन कॉम्बिनेशन, अगर रेजिस्टेंस का कॉम्बिनेशन देखें तो दो तरीके से होता है। पहला नंबर होता है सीरीज कॉम्बिनेशन, सीरीज कॉम्बिनेशन होता है, और दूसरा जो होता है वो पैरेलल कॉम्बिनेशन होता है। सेकंड अगर दोस्तों देखें तो सेकंड आपका क्या आ जाएगा, पैरेलल कॉम्बिनेशन। तो यहाँ पर जो combination of resistance होता है वो दोस्तों दो तरीके से होता है, एक सीरीज कॉम्बिनेशन होता है और एक पैरेलल कॉम्बिनेशन होता है। अगर यहाँ पर देखें जो पैरेलल कॉम्बिनेशन होता है वो क-, सीरीज और पैरेलल दो के दोनों में क्या चेंज अंतर है, दो के दोनों कैसे एक दूसरे से अलग हैं, कैसे देखा जाएगा, इस चीज को हम लोग यहाँ पर देखते हैं। ध्यान दीजिए, अगर जैसे अगर हम यहाँ पर ले लें, मान लीजिए हमारे पास क्या है, एक रेजिस्टेंस है, एक रेजिस्टेंस आर वन है, ये रेजिस्टेंस का स्टार्टिंग पॉइंट है, ये एंड पॉइंट है, ये हमारे पास एक और रेजिस्टेंस है, ये इसका स्टार्टिंग, ये इसका एंड are to. अगर हम यहाँ पर क्या करें, इसके दूसरे वाले सिरे से इसके पहले वाले सिरे को क्या कर दें, कनेक्ट कर दें, तो इसी कॉम्बिनेशन को हम लोग बोलते हैं सीरीज कॉम्बिनेशन। इसका मतलब क्या है कि अगर ये हमारे पास रेजिस्टेंस है, इसके एंड से इसका इनिशियल पॉइंट जोड़ दें, इसके फाइनल पॉइंट से इसका इनिशियल पॉइंट जोड़ दें, तो इस कॉम्बिनेशन को हम लोग क्या बोलेंगे, सीरीज कॉम्बिनेशन बोलेंगे। लेकिन अगर दोस्तों हम लोग क्या करें, इसके स्टार्टिंग इनिशियल पॉइंट से दोनों के इनिशियल पॉइंट को इनिशियल पॉइंट से और फाइनल पॉइंट को फाइनल पॉइंट से जोड़ें, तो ये आपका ये कहलाएगा पैरेलल कॉम्बिनेशन। तो आप समझ गए होंगे कि पैरेलल और आपका सीरीज कॉम्बिनेशन क्या होता है, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि हमारा सीरीज कॉम्बिनेशन कैसे बनता है। तो सीरीज कॉम्बिनेशन की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो आप लोग हेडिंग बना लीजिए सबसे पहले सीरीज कॉम्बिनेशन। अगर सीरीज कॉम्बिनेशन की दोस्तों यहाँ पे बात करें तो सीरीज कॉम्बिनेशन क्या होता है, तो जरा आ-, आप ध्यान दीजिएगा। सीरीज कॉम्बिनेशन में हम लोग क्या करेंगे, जितने भी रेजिस्टेंस होते हैं उनके अक्रॉस जो करंट होता है वो हमेशा सेम होता है। तो आप ध्यान रखिएगा, सीरीज कॉम्बिनेशन में सभी रेजिस्टेंस के अक्रॉस, सभी रेजिस्टेंस के अक्रॉस, रेजिस्टेंस के अक्रॉस अक्रॉस करंट क्या होता है, करंट सेम होता है। सभी रेजिस्टेंस के अक्रॉस करंट सेम होता है। इसका मतलब कि जितने भी रेजिस्टेंस लगेगा सब में सभी रेजिस्टेंस में जो दोस्तों करंट का मान होगा वो क्या होगा, सेम रहेगा, उसमें वो अलग-अलग नहीं रहेगा। सभी करंट का मान क्या होगा, हर जगह पर समान होगा सभी रेजिस्टेंस में, ठीक है ना। दूसरा नंबर क्या होता है, सभी रेजिस्टेंस के एक जो potential difference होता है वो अलग-अलग होता है। तो यहाँ लिखेंगे सभी रेजिस्टेंस के अक्रॉस, सभी रेजिस्टेंस के रेजिस्टेंस के अक्रॉस, सभी रेजिस्टेंस के across potential difference, potential potential difference, ठीक है, अलग अलग होता है। इसका मतलब कि करंट क्या होगा, सेम होगा, बट बेटा जो potential difference होगा वो क्या होगा, अलग अलग होगा। तो ये क्या हो गया, ये आपका सीरीज कॉम्बिनेशन का क्या है, कंडीशन है। ये सीरीज कॉम्बिनेशन का क्या है, कंडीशन है कि यहाँ पर सभी जितने भी रेजिस्टेंस लगेगा सबका क्या कहते हैं potential difference क्या रहेगा, अलग-अलग, और करंट क्या रहेगा, सेम रहेगा। जरा ध्यान दीजिएगा ये बनेगा कैसे, तो यहाँ से हम क्या करते हैं, एक कॉम्बिनेशन बनाते हैं। ये रेजिस्टेंस, ये टोटल हमने तीन रेजिस्टेंस को लगाया और इसको कनेक्ट कर दिया किससे, बैटरी से। ये बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल और ये निगेटिव टर्मिनल, और इनका जो ईएमएफ है वो मान लेते हैं कितना है, वी है। इनका जो ईएमएफ है वो कितना है, वी मान लेते हैं। Resistance R1, resistance R2, resistance R3, ठीक है ना। अब आप जानते हैं बैटरी का हमेशा पॉजिटिव सिरे से क्या होता है, करंट निकलता है, और निगेटिव सिरे पे क्या होता है, प्रवेश करता है, आता है। तो यहाँ से करंट निकलेगा तो यहाँ जाएगा आई, तो इसमें करंट, इसमें करंट हर जगह क्या होगा, सेम। और हमने वही तो लिखा है, सभी रेजिस्टेंस के अक्रॉस करंट क्या होता है, सेम होता है। इसका मतलब क्या है कि सभी रेजिस्टेंस में जो बहने वाली जो दोस्तों धारा है वो क्या रहेगा, सेम रहेगा, अलग-अलग नहीं रहेगा, ठीक है ना। तो श्रेणी क्रम में जितने भी आपके रेजिस्टेंस होते हैं उसमें जो बहने वाला जो धारा होता है, करंट होता है, जो करंट फ्लो होता है वो सेम होता है। लेकिन दोस्तों क्या होता है कि यहाँ का जो potential difference होगा वो अलग-अलग होगा। तो इनका जो potential difference है वो क्या होगा, अलग-अलग होगा। अगर हम इसी की क्या करें, अगर कॉम्बिनेशन हम बना रहे हैं तो आप जानते हैं जब तीनों रेजिस्टेंस जुड़ेंगे तो इसी के इक्विवेलेंट एक रेजिस्टेंस आता है, तो हम इसे बोलते हैं आर इक्विवेलेंट। क्या बोलेंगे, आर इक्विवेलेंट. और इसको हमने बैटरी के एक पॉजिटिव और निगेटिव टर्मिनल से हमने क्या किया, जोड़ दिया।
अब अगर ये बैटरी का ईएमएफ आपका वी है तो इसमें करंट कितना जाएगा, आई जाएगा और इधर से आई आएगा, ठीक है ना। तो करंट इधर से आपका जाएगा और इधर आई आएगा, मतलब कि इन सभी करंटों का, ये सभी रेजिस्टेंस का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हम यहाँ पर ले रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ से अगर देखें तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, टोटल पोटेंशियल को क्या कर देते हैं, हम काउंट कर लेते हैं। अगर दोस्तों हम यहाँ पे टोटल पोटेंशियल को काउंट करते हैं तो क्या वैल्यू मिलेगी जरा देखिएगा। अगर यहाँ से टोटल पोटेंशियल को काउंट करते हैं तो क्या मिलेगा, V equal to V one plus V two plus V three मिलेगा। और ये किसके इक्वल होगा, नेट पोटेंशियल के इक्वल होगा, जो बैटरी का ईएमएफ है उसके बराबर होगा। तो अगर बैटरी के ईएमएफ के बराबर ये आपका पोटेंशियल है तो ये आपका, तो ये बैटरी का ईएमएफ, तो अब यहाँ से अगर देखें तो देखिए ध्यान दीजिएगा, अगर V बराबर निकालें तो V बराबर क्या होता है, I into R होता है। तो करंट इंटू क्या हो जाएगा, रेजिस्टेंस, तो R equivalent इनका हो जाएगा। तो हम इसकी जगह पर रख सकते हैं I into R equivalent हो जाएगा। और यहाँ पर यहाँ का निकालें तो V बराबर क्या होगा, I into are one, और ऐसे इसका निकालेंगे I बराबर are to, और इसका निकालेंगे तो I into are three हो जाएगा। अगर यहाँ से देखें सब में क्या कॉमन है, I common है तो I common ले लिया, तो R one plus R two plus R three हो जाएगा। और यहाँ से I से I cancel हो गया तो आर इक्विवेलेंट दोस्तों क्या हो जाएगा, R one plus R two plus R three हो जाएगा। इसका मतलब कि जब हम श्रेणी क्रम में प्रतिरोध को जोड़ते हैं तो टोटल ओवरऑल उनका सभी प्रतिरोधों का, सभी रेजिस्टेंस का हम क्या कर देते हैं दोस्तों, सम कर देते हैं। वही जो वैल्यू आता है वही हमारा क्या हो जाएगा, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस का काम करेगा। कोई दिक्कत? आइए अब आगे चलते हैं। अब इसके आगे अगर देखें तो ये आर इक्विवेलेंट हो गया। अब यहाँ से अगर आप पोटेंशियल लॉ की बात करें तो जो पोटेंशियल लॉ है वो क्या कहता है, अगर हम यहाँ दोस्तों पोटेंशियल लॉ की बात करें तो आप जानते हैं potential, potential law, potential law की बात करें तो V डायरेक्टली प्रोपोर्शनल क्या होता है, या V बराबर क्या होता है, I into R होता है, I into R होता है। I क्या सभी सर्किट में सेम होता है, तो I क्या हो गया आपका, कांस्टेंट हो गया। अगर ये कांस्टेंट हो गया तो आप यहाँ लिख सकते हैं क्या, V1 बराबर, यहाँ पे आप लिख सकते हैं V1 अपान V2 बराबर R1 अपान R2।
ये क्या होता है, ये आपका लॉ होता है। इसका मतलब समझिएगा, इसको मैं थोड़ा सा और अच्छे एक्सप्लेन कर देता हूँ। अगर यहाँ पे दोस्तों बात करें, अगर मैं यहाँ से V1 का मान निकालता हूँ तो V1 बराबर क्या होगा, I into R one होगा, ठीक है। अगर एक प्रतिरोध का निकालते हैं, ऐसे दूसरे निकालेंगे तो I into क्या हो जाएगा, R2 हो जाएगा। इनका रेशियो अगर निकालें तो V1 one upon V two बराबर I into R one upon I into R two, और I से I cancel, तो यहाँ से क्या मिल गया दोस्तों, यहाँ से मिल गया V1 one upon V two बराबर आर वन अपान क्या हो जाएगा, आर टू। और यही दोस्तों क्या होता है, पोटेंशियल लॉ होता है, ठीक है ना। इसका मतलब कि क्या है, सीधा सीधा V1 one upon V two का जो रेशियो आया है ये कुछ इस तरीके से आया है कि जिस रेशियो में आपका रेजिस्टेंस रहेगा उसी रेशियो में क्या रहेगा, पोटेंशियल रहेगा। यही इसका मतलब होता है, ठीक है ना। जिस रेशियो में पोटेंशियल रहेगा, रेजिस्टेंस रहेगा उसी रेशियो में क्या होगा, पोटेंशियल भी होगा, ठीक है। अब आते हैं हम लोग यहाँ पर एक क्वेश्चन के तौर पे आते हैं। क्वेश्चन एक हम लेते हैं और उस क्वेश्चन के हिसाब से आपको दिखाते हैं कि कैसे सॉल्व किया जाता है, ठीक है ना। तो combination of resistance जब भी बनाएंगे तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, सीधा सीधा हम लोग लेंगे कि प्रतिरोधों को आप डायरेक्ट जोड़ दीजिए, जो वैल्यू आ जाए वही क्या हो जाएगा आपका आर इक्विवेलेंट हो जाएगा, किसमें, सीरीज कॉम्बिनेशन में। अब जैसे इस क्वेश्चन में कहा है find potential drop across each resistance, इसमें कहा है find potential drop, potential drop, find potential drop across each resistance, each resistance. कहा प्रत्येक रेजिस्टेंस का बीच जो क्या कहते हैं अक्रॉस potential difference है उसको निकालिए। तो यहाँ से अगर लेते हैं तो एक रेजिस्टेंस, दो रेजिस्टेंस, तीन रेजिस्टेंस, और यहाँ पर ये बैटरी का ईएमएफ दे दिया गया है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर रेजिस्टेंस का मान दो ओम दिया है, यहाँ पर बारह ओम दिया है और यहाँ पर कितना दिया है, छः ओम दिया है, और यहाँ से ये टोटल कितना है, सौ वोल्ट है, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या निकालना है, सब प्रत्येक रेजिस्टेंस के अक्रॉस हमें पोटेंशियल निकालना है। अगर मान लेते हैं इसके अक्रॉस का पोटेंशियल V1, इसके अक्रॉस पोटेंशियल V2, इसके अक्रॉस पोटेंशियल V3, तो हमें V1, V2 और V3 का मान निकालना है। पहला हम लोग सिंपल मेथड से देखेंगे कि कैसे निकाला जाएगा सिंपल मेथड से। तो सबसे पहले अगर आपको V निकालना है तो यहाँ टोटल V find करना है, तो आपको एक काम करना पड़ेगा, R इक्विवेलेंट निकालना पड़ेगा। तो अगर ये R1 हो गया, ये R2 हो गया और ये R3 हो गया, तो हम क्या करेंगे, सीरीज कॉम्बिनेशन है तो R1 plus R two plus R three, तो यहाँ से वैल्यू रखेंगे कितना, दो प्लस बारह प्लस छः, छः दो आठ बारह आठ कितना हो जाएगा, बीस ओम आ गया। तो आर इक्विवेलेंट जो आया, आर इक्विवेलेंट आया वो कितना आया, बीस ओम आया। अब आप जानते हैं करंट अगर फाइंड करें तो आई बराबर V upon V upon R equivalent. तो यहाँ पर टोटल we कितना है सौ और यहाँ पर आर इक्विवेलेंट कितना है बीस। अगर आपने काटा बीस पंजे सौ, आई इक्वल टू कितना फाइव एम्पियर। तो यहाँ से बहने वाला जो करंट है, इसका मतलब बैटरी के इस सिरे से जो करंट निकलेगा उसका मान कितना है फाइव एम्पियर। इसका मतलब क्या सभी में करंट क्या होगा, फाइव एम्पियर ही जाएगा। बताइए सभी में कितना जाएगा, फाइव एम्पियर करंट जाएगा। अगर सब में फाइव एम्पियर करंट जाएगा तो we one निकालिए, तो we one बराबर अगर आप निकालते हैं तो आई इंटू क्या होगा आर वन. धारा गुणित प्रतिरोधी क्या होता है, विभव होता है। तो we one बराबर क्या होगा आई इंटू आर वन. तो आई का मान कितना है पाँच और आर वन का मान कितना है दो, पाँच दूना दस वोल्ट आपका आ गया। दूसरा नंबर आप क्या करिए we to निकालिए, तो we to जब आप निकालते हैं तो आई इंटू क्या हो जाएगा are to हो जाएगा। तो यहाँ पर पाँच गुणते कितना बारह और बारह पंजे साठ वोल्ट हो जाएगा। ऐसे we three आप निकालेंगे तो आई इंटू क्या हो जाएगा आर थ्री, तो यहाँ से पाँच गुणते कितना हो जाएगा छः, छः पंजे तीस वोल्ट हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये आप we one, we to और we three आप निकाल लिए। इसका मतलब क्या है कि सभी रेजिस्टेंस के अक्रॉस जो potential difference है वो आपने फाइंड कर लिया, कितना आया दस वोल्ट, साठ वोल्ट और तीस वोल्ट। और इनको टोटल अगर इनका सम करते हैं तो टोटल किसके बराबर आएगा, हंड्रेड वोल्ट के बराबर आएगा, जो कि ये आपका ऑलरेडी दिया हुआ है। कोई दिक्कत नहीं ना। ये तो नॉर्मल मेथड है, ये आपका जो आ, देखा जाता है वो आपका नॉर्मल मेथड है। लेकिन अगर यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, अगर यहाँ पर ये बात कहा है तो कैसे निकाला जाएगा। अब अगर यही आप शॉर्ट में निकालना चाहते हैं तो जरा ध्यान दीजिएगा। मान लीजिए ये आपका सवाल है, ठीक है ना, ये सवाल है और इस सवाल में ये सारी चीजें आपको दी हुई हैं, ध्यान दीजिएगा। करंट वगैरह कुछ भी नहीं दिया गया है, करंट वगैरह कुछ भी नहीं दिया गया है। ये आर वन है, ये are to है, ये आर थ्री है। एक चीज आप ध्यान दीजिएगा, अगर हमने आपको बताया कि V proportional R होता है, करंट क्योंकि सेम होता है तो V proportional R, तो जो रेशियो आपका रेजिस्टेंस का होता है वही रेशियो किसका होता है, पोटेंशियल का होता है, ठीक है ना। जो रेजिस्टेंस का रेशियो होता है वही रेशियो किसका होता है, पोटेंशियल का रेशियो होता है। अब यहाँ से एक काम करते हैं, यहाँ से अगर हम एक काम करें तो आप एक, अगर यहाँ का पोटेंशियल कितना है V1, यहाँ का V2, यहाँ का V3, ठीक है ना। एक काम करिए, आपका यहाँ पर रेजिस्टेंस कितना है दो, तो यहाँ का पोटेंशियल आप क्या मान लीजिए x मान लीजिए। ध्यान से समझिएगा, यहाँ का रेजिस्टेंस कितना है दो, तो यहाँ का पोटेंशियल कितना मान लीजिए x।
और ये कितना है रेजिस्टेंस दो, तो दो छंग बारह, कितना गुना है, छह गुना जाता है, तो यहाँ का जो पोटेंशियल आएगा वो कितना आएगा, छह एक्स आएगा, सिक्स एक्स। फिर से मेरी बात सुनिए, यहाँ दो है बस छोड़िए, यहाँ कितना है इससे मतलब नहीं है, यहाँ क्या मानिए आप पोटेंशियल एक्स मान लीजिए, क्या मानेंगे, पोटेंशियल एक्स मानेंगे। अब ये रेजिस्टेंस इससे कितना गुना जाता है, तो दो छंग बारह छह गुना जाता है, तो ये भी कितना गुना जाता होना चाहिए, छह गुना, क्योंकि रेजिस्टेंस के प्रोपोर्शनल में ही आपका क्या होता है, पोटेंशियल होता है, तो छह एक्स, समझ गए आप। अब इससे ये कितना जाता है, तीन जाता है, ये कितना जाता है, तीन गुना जाता है, तो यहाँ क्या लिख लेंगे, तीन एक्स। अगर अब इन सबको जोड़ें तो आप x plus six x plus कितना, थ्री एक्स, ये टोटल पोटेंशियल हो गया। और टोटल पोटेंशियल किसके बराबर है, सौ के बराबर, तो छः चार दस, दस एक्स बराबर कितना हो गया, सौ हो गया, तो x बराबर कितना आ गया, दस आ गया। अगर x का मान दस आ गया, अब बताइए अगर आप v1 निकालते हैं तो x बराबर कितना होगा, दस। V2 अगर निकालते हैं तो यहाँ से क्या हो जाएगा, छः एक्स, मतलब छः गुणते दस बराबर कितना, दस छंग साठ वोल्ट। और ऐसे v3 निकालते हैं तो थ्री एक्स तो कितना हो जाएगा, तीन गुणते दस बराबर कितना हो जाएगा आपका, दस तिहाई तीस वोल्ट। तो ये क्या हो गया दोस्तों, वैल्यू हो गया, ये आपका टोटल इन सब का मान आ गया। तो ये शॉर्ट मेथड है, आप इस तरीके से भी क्या कर सकते हैं, पोटेंशियल को निकाल सकते हैं। अब तक मैंने आपको क्लास में ये सब मेथड नहीं बताया था, मैं आपको नॉर्मल मेथड ही सिखाया था ताकि आप आराम से बेसिक अपना स्ट्रॉन्ग कर सको। लेकिन अब यहाँ से आप जब कॉम्पिटेटिव थोड़ा जब देखते हैं, कॉम्पिटेटिव अप्रोच करते हैं, तो ये सब चीज़ें आपको बहुत अच्छे तरीके से आनी चाहिए ताकि आपके लिए कोई दिक्कत ना हो सके। ठीक है ना दोस्तों। चलिए ये इतना था। अब इसी में थोड़ा सा और देखते हैं, हो सकता है कुछ और व्यवस्था बन जाए। जरा ध्यान दीजिएगा, हमने कहा कि V डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके होता है, रेजिस्टेंस के। तो इसका मतलब कि V1 ratio V2 ratio V3, इनका रेशियो क्या वही होगा जो रेजिस्टेंस का रेशियो होगा, R1, R2 और R3 का। समझिएगा, थोड़ा सा और चलते हैं। तो अगर ये इनका रेशियो है, फिर से इधर देखिएगा, V1 ratio V2 ratio V3, तो यही क्या रेशियो रेजिस्टेंस का भी होगा क्योंकि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है ना। तो अगर हम यहाँ से रेजिस्टेंस का लें तो यहाँ R1 कितना है दो, R2 कितना है बारह और R3 कितना है छः। इनका रेशियो निकालें, दो से काट देंगे तो दो एक कम दो, दो छंग बारह और दो तिहाई छः।
अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा ये किसका रेशियो आ गया, V1, V2 और V3 का, V1 और V2 और V3 का। अगर आप इनका रेशियो निकालें तो देखिए यहाँ पर छः एक इनको जोड़ दीजिए, ये रेशियो जोड़ेंगे तो छः चार दस, एक छः सात, सात तीन दस, दस का जो रेशियो है इसे हम क्या बोलेंगे, दस का अनुपात, दस का रेशियो। दस का रेशियो है वो किसके बराबर है, सौ के बराबर है। तो एक का रेशियो किसके बराबर होगा, दस के बराबर होगा। अगर ये दस के बराबर है तो यहाँ we one है, we one में कितना एक रेशियो है तो ये क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा। दस से कम दस, दस छंग साठ, दस तिहाई तीस, सीधा, ठीक है ना। ऐसे we to का, we to का छः का रेशियो है तो छः गुणते दस बराबर कितना, साठ वोल्ट हो जाएगा। और ऐसे we three है तो तीन गुणते कितना हो जाएगा, दस, दस तिहाई तीस वोल्ट हो जाएगा। तो ये आपका इस मेथड से भी हम कर सकते हैं, रेशियो मेथड इसे कहते हैं, हम इस तरीके से भी कर सकते हैं, ठीक है ना। तो उम्मीद करता हूँ आज आपको कुछ नया जानने को मिला होगा, ठीक है। तो आप ऐसे साथ में जुड़े रहिए तो आपको हमेशा बेहतर चीजें मिलती रहेंगी, ठीक है। ऐसे एक क्वेश्चन और देखते हैं, अगर एक क्वेश्चन और देखते हैं कि इसे कैसे सॉल्व करेंगे, ध्यान से देखिएगा तो समझिएगा। इसमें भी वही चीज है कि हमें सभी रेजिस्टेंस के अक्रॉस क्या करना है, potential difference क्या करना है, फाइंड करना है, ठीक है ना। तो अगर हम सभी रेजिस्टेंस के अक्रॉस potential difference हमें फाइंड करना है तो देखते हैं सर्किट हमारा क्या है। तो सर्किट अगर यहाँ दोस्तों लेते हैं, जैसे ये सर्किट हमने ले लिया, ये आपका दो ओम, पाँच ओम और ये तीन ओम। अगर ये टोटल कितना है, टोटल हमने ले लिया कितना, दस वोल्ट। ये दस वोल्ट की बैटरी से हमने ईएमएफ से जोड़ दिया। अब आपका सीधा सीधा काम आप क्या करेंगे, पहला नंबर आप रूल से चलेंगे। अगर रूल से चलते हैं तो आप आर इक्विवेलेंट निकालेंगे तो सबको जोड़ देंगे, तो दो प्लस पाँच प्लस तीन, पाँच दो सात तीन दस, दस आपका क्या आ गया, ओम आ गया। करंट अगर फाइंड करेंगे तो V upon are equivalent हो जाएगा, तो V का मान कितना है दस, इसका मान कितना है दस, दस से दस कैंसिल, एक एम्पियर आ गया। इसका मतलब कि यहाँ पे करंट कितना बहेगा, एक एम्पियर। क्या सब में एक एम्पियर करंट जाएगा? जी हाँ, सब में एक एम्पियर करंट जाएगा।
अगर बच्चा यहाँ पे पोटेंशियल V1 ले ले, यहाँ V2 ले ले, यहाँ V3 ले ले, तो आप बताइए अगर सब में करंट आपका सेम है तो V1 का जब वैल्यू निकालेंगे तो I into क्या होगा R1, I का मान कितना है एक और R कितना है दो, तो दो एक कम दो वोल्ट हो जाएगा। ऐसे V2 बराबर लेंगे तो I into क्या हो जाएगा R2, यहाँ पर कितना है, यहाँ पर अगर देखेंगे तो यहाँ पर धारा एक, क्योंकि सब में धारा क्या होगा सेम होगा, और यहाँ का प्रतिरोध कितना पाँच, पाँच एक कम पाँच वोल्ट हो गया। ऐसे V3 लेंगे तो यहाँ पर कितना करंट आई, आई इंटू क्या हो जाएगा आर थ्री, तो यहाँ पर वन इंटू कितना थ्री हो जाएगा, तो थ्री वोल्ट हो गया। तो ये आपका V1, V2 और V3 का वैल्यू निकालने का क्या हो गया दोस्तों, तरीका हो गया। आप इस तरीके से निकाल सकते हैं। समझ में आ गया? तो ऐसे कुछ तरीके हैं। अब अगर आप डायरेक्ट निकालना चाहते हैं तो हमने कहा कि आप इसे क्या मानिए, आप इसे x मान लीजिए। ध्यान दीजिएगा, अगर आप इसे x मानते हैं तो ये इससे कितना गुना है, तो उसमें तो डायरेक्ट आपको मिल गया था छः गुना है, तो इसमें नहीं मिल रहा है तो आप क्या करो, तो दो से आप भाग दोगे, ठीक है ना। इसमें क्या आप करोगे, भाग दोगे। जैसे आपने देखा था दो था और फिर क्या था छः, तो बारह था, तो आप यहाँ देखे थे अगर आप इसको x माने थे तो इसे छः एक्स माने थे, इसका मतलब बारह में आपने दो से भाग दिया था तभी तो छः एक्स आया। तो आप ऐसे क्या करेंगे, पाँच में दो से भाग देंगे तो पाँच बटे दो एक्स हो जाएगा। कितना हो जाएगा, पाँच बटे दो एक्स हो जाएगा। ऐसे आप इसमें भाग देंगे तो कितना हो जाएगा, तीन बटे दो एक्स हो जाएगा, ठीक है ना। किससे, दो से भाग दे देंगे, कोई दिक्कत नहीं ना। तो अब अगर आप यहाँ से निकालेंगे, फिर से मेरी बात सुनिएगा, ये यहाँ पर क्या मानना है, एक्स मानना है। अब ये आप देखिए ये इससे कितना गुना ज्यादा है, तो गुना अगर ज्यादा निकालना है तो आप इसमें दो से भाग दीजिए, तो पांच बटे क्या हो जाएगा दो एक्स है तो एक्स। अब यहाँ पे ये कितना जाता है तीन, तीन ये है और ये कितना है दो, तो तीन बटे क्या हो जाएगा दो एक्स है तो एक्स। तो अगर अब आप इसे ऐड करते हैं x plus five by two plus कितना थ्री बाई टू एक्स आपका हो जाएगा, ये किसके बराबर है, दस के बराबर है। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, तो अगर यहाँ पर देखें तो अगर ध्यान दीजिएगा इसका बटा एक ले लें तो यहाँ कितना हो जाएगा दो हो जाएगा, तो दो एक कम दो एक्स प्लस पाँच एक्स प्लस कितना हो जाएगा तीन एक्स बराबर कितना दस। अब यहाँ पे पाँच तीन आठ, आठ दो दस, तो दस बटे कितना हो जाएगा दस। तो ध्यान दीजिएगा, तो यहाँ से आपको कितना हो गया दस, ध्यान दीजिएगा दस से एक्स बटे कितना हो जाएगा दो बराबर कितना दस। अब क्या दस से दस कैंसिल, तो एक्स बराबर कितना हो गया दो हो गया।
अगर x बराबर दो हो गया तो अब बताइए यहाँ पर v1 का मान कितना है, x, v1 का मान अगर x है तो ये क्या हो जाएगा, दो वोल्ट हो जाएगा। ऐसे v2 का मान कितना है, पाँच बटे दो एक्स, तो आप यहाँ क्या कर सकते हैं, पाँच बटे दो गुणते कितना, x का मान कितना है दो, दो से दो कैंसिल, कितना आ गया, पाँच वोल्ट आ गया। ऐसे आप v3 लेंगे तो v3 जब आप लेंगे तो यहाँ क्या हो जाएगा, तीन बटे दो एक्स है, तो आप यहाँ क्या करेंगे, पाँच, तीन बटे कितना दो, तीन बटे दो गुणते कितना, x का मान दो, दो से दो कैंसिल, कितना हो जाएगा, तीन वोल्ट हो जाएगा। तो ये इस तरीके से आप वैल्यू को निकाल सकते हैं। अच्छा एक चीज जानते हैं, इस मेथड में आप करंट हमेशा निकालने से बच जाएंगे। करंट और जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है, ये दो चीजों को आप निकालने से इस मेथड से क्या हो जाएंगे, बच जाएंगे, ठीक है ना। तो ये आपका तरीका रहा, कोई दिक्कत नहीं। अब रेशियो मेथड से भी आप निकाल सकते हैं, कोई अलग वो चीज नहीं है, तो आप निकाल सकते हैं, ठीक है। चलिए अब हम लोग आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन में। अगले क्वेश्चन में क्वेश्चन क्या, इसे हम लोग कॉन्सेप्ट समझते हैं कि अगर इस कॉन्सेप्ट को लेते हैं तो कैसे लगेगा, ठीक है। आइए देखते हैं इस कॉन्सेप्ट को। मान लीजिए एक ये रेजिस्टेंस है और एक ये है, और यहाँ पर ये लगा हुआ है पोटेंशियल, जिसे हम लोग क्या कहेंगे, ईएमएफ कहेंगे, और ये R1 है और ये R2, इनका potential difference V1 और इनका potential difference V2, ठीक है ना। अब आप जानते हैं कि प्रत्येक जो रेजिस्टेंस होता है उसके अक्रॉस जो potential difference होता है की कहते हैं वो अलग अलग होता है, ठीक है ना। ठीक है, पोटेंशियल जो ड्रॉप होता है वो क्या कहते हैं, प्रत्येक रेजिस्टेंस में जो पोटेंशियल ड्रॉप होता है वो क्या होता है, अलग अलग होता है। करंट क्या होता है दोस्तों, सेम होता है। अगर आप यहाँ से निकालें, एक चीज ध्यान दीजिएगा, अगर हम यहाँ से आर इक्विवेलेंट की बात करें तो क्या R1 plus R2 होगा कि नहीं, ये R1 plus R2 आ गया। अगर करंट आप निकालते हो तो V अपान क्या हो जाएगा, आर इक्विवेलेंट, तो आर इक्विवेलेंट, तो V का मान V और इसका मान R1 plus क्या हो जाएगा, R2 हो जाएगा। ये करंट का मान आ गया, ठीक है ना। इसका मतलब कि आप अगर यहां से निकालें तो I बराबर क्या होगा, V upon R1 plus R2 हो जाएगा। ये इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, करंट निकाल सकते हैं। लेकिन अगर दोस्तों हम लोग यहाँ पर क्या करें, अगर V1 का मान निकालें तो V1 का अगर हमें मान निकालना है तो V1 बराबर क्या करना पड़ेगा, I into are one करना पड़ेगा कि नहीं। तो V1 का मान अगर निकालना है तो I का मान तो V है और आर वन प्लस क्या हो जाएगा are to. तो ये क्या हो गया करंट, ये क्या हो गया करंट। तो करंट इंटू क्या हो जाएगा, ये आपका रेजिस्टेंस कितना आर वन, तो ये V1 का हो गया। ऐसे V2 जब निकालेंगे तो I into क्या हो जाएगा are to हो जाएगा। तो यहाँ पर जब रखेंगे V2 बराबर तो V upon R one plus क्या हो जाएगा are to, ये क्या हो जाएगा आपका are to. तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, पोटेंशियल ड्रॉप भी निकाल सकते हैं। इस तरीके से हम लोग कर सकते हैं जब दो रेजिस्टेंस आपका हो। ठीक।